हैलो स्टूड़न्स, तो आज के हमारे हिंदी के लेक्चर में हमारा लेसर नमबर फिफ्टीन है सुरुष्टी निश्ट्रे ही सुन्दर है, तो सुरुष्टी मिन्स की हमारी धर्ती, यह पूरी सुरुष्टी है वो, ओके तो आपको सब सब पहले क्या करना है आपकी फैर बुक में लेसर नमबर 15 का हेडिंग देना है सुरुष्टी निश्चाई ही सुन्दर है and then आपको शब्दाग लिखने है तो चलो सब सब पहले हम शब्दाग देखते है तो फर्स्ट है विद्धियाले विद्धियाले मिन्सकी पाठशाला स्कूल then सुरुष्टी सुरुष्टी मिन्सकी धर्ती अर्थ then स्वागत स्वागत मिन्सकी अभिनंदन वेलकम करना हम आते हैं अमारे घर पे गेस तो हम उसका वेलकम करते है उसका स्वागत करते है थेन विहार, विहार मिन्सकी सैर करना, वोकिंग करना थेन, क्रोध, क्रोध मिन्सकी गुसा, किसी पर गुसा करना, एंगर थेन, कढवा, कढवा मिन्सकी कटू, अप्रिय, बितर Then अग्नानि मिन्स की मूर्क फुलिश Then मानिक मानिक मिन्स की फीरे जवाराद डाइमंड मानिक मिन्स की डाइमंड Then बीसाफ बीसाफ मिन्स की हैसियत केपेसिती 27 मिन्स की हैसियत, कैपेसिटी देन चल, चल मिन्स की तूखाग देना, डिसिट देन शीरो मनी, शीरो मनी मिन्स की सर्ताज, मालिक, चीफ परसन, क्या चीफ परसन देन विवाद, विवाद मिन्स की कहा सूनी, मतभेद, तकरार, डिस्प्यूट क्या विवाद करना, किसे साथ हम बहस करते हैं, तो ये हो गए हमारे शब्दार्थ, अभी हम लेशन देखते हैं तुष रुष्टी निश्च जही सुन्दर है तो ये लेशन में सबसे पहले विद्यालई के आंगन में रंगमंच, नट और नटी प्रवेश करते हैं तो विद्यालई था, स्कूल था, उसके आंगन में एक रंगमंच, मतलब कि स्टेज रचा हुआ था, बनाया हुआ था उसमें nut और nutty प्रवेश करते हैं मतलब कि उसकी entry होती है फिर दोनो, दोनो मिन्सकी nut और nutty वो बोलते हैं हाथ जुड़कर सबको प्रणाम करते हैं फिर बोलते हैं हमारे विद्यालई में आपका स्वागत है हम केते हैं ना कोई भी हम program start करते हैं पहले तो सबका welcome करते हैं इसलिए nut और nutty दोनोंने सबका welcome किया देन nut बोला आज जुन के महिने की पांच तारिक है तो फिर nut क्या बोला? कि आज जुन के महिने की पांच तारिक है मिन्सकी फिफ्थ जुन है आज देन nutty बोली हाँ आज विश्व परियावरान दिवस है तो फिर nutty ने क्या बोला? कि हाँ आज विश्व परियावरान दिवस है क्या world environment day विश्व परियावरान दिवस मिन्सकी world environment day देन फिर दोनों बोलते है इस शुब आउसर पर हम सुन्दर शुष्टी को लेकर एक नाटक प्रस्तुत करेगे तो फिर nut और nutty देखो यह nut है और यह nutty है तो वो दोनों ने क्या बोला कि इस शुब आउसर पर इतने शुब आउसर पर हम हमारी सुन्दर शुष्टी को लेकर एक नाटक प्रस्तुत करेगे नाटक मिन्स कि एक ड्रामा पेश करेगे देन नट बोलता है क्या आप जानते हैं कि इस नाटक का उदेश्य क्या है तो फिर नट क्या पुछता है सभी को कि क्या आप जानते हो कि इस नाटक का उदेश्य क्या है तैन तो फिर नटी बोली हाँ परकृती माता सब को उसने के साथ पालती है उसकी नजर में कोई बड़ा छोटा नहीं है सबका समय के अनुसार महत्व है तो फिर नटी ने क्या बोला कि हाँ प्रकृती माता है वो सबको सने के साथ पालती है हमारी जो प्रकृती है प्रकृती मिल्सकी नेचर वो हमें हम सबको सने के साथ पालती है उसकी नजरों में न कोई छोटा है और न कोई बड़ा है सब का समय के अनुसार महत्व होता है फिर नट बोलता है तो आप सब के सामने प्रस्तूत है ये नाटक तो फिर नट क्या करता है नट ने बोला कि तो आपके सामने प्रस्तूत है ये नाटक तालाब का किनारा, सुबह का समय तो तालाब के किनारा था और सुबह का समय था तालाब में राजहंस और राजहंसीनी विहार कर रहे है तभी कववे की ध्वनी सुनाई देती है तो तालाब के किनारे सुबह को तालाब में राज हंस और राज हंसी नी वाकिंग कर रहे थे, विहार कर रहे थे मतलब की वाकिंग कर रहे थे तभी कौवे की ध्वनी सुनाई दी मतलब की आवास सुनाई दी तो राजहंस बोला पता नहीं कौन सुबह सुबह कानों को चुबने वाले काउं काउं जैसे शब्द बोल रहा है तो राजहंस ने क्या बोला कि पता नहीं कौन सुबह सुबह कानों में चुबने वाले काउं काउं जैसे शब्द बोल रहा है ऐसा राज हंस ने बोला कि कौन ऐसा काव काव कर रहा है वो भी सुबसुब तो फिर राज हंसी नी बोली अरे स्वामी ये कवाई है इसका तो रंग भी काला है और गूम भी काले है अच्छी बूरी सब तरकी चीजें खा जाता है इसके कडवे शब्द तो फिर राजन सिनी ने क्या बोला कि अरे स्वामी ये तो कवाई ही है क्या ये तो कवाई ही है इसके तो बोल भी काला है उसका रंग भी काला है और उसके गून भी काले होते है अच्छी बूरी सब चीजे वो खा जाता है इसके कडवे बोल तो ऐसे बोल रही थी राजन सिनी इसके तो कड़वे शब्द, मतलब कि किसी को सुनने में अच्छा ना लागे, वैसे वो कवा बोलता है, तो फिर ऐसा बोला, सुना ना, राजहनस और राजहनसी ने जो बाते कर रहे थे, वो कवा ने सुना, तो फिर कवा बोला, वो भी क्रोध में प्रवेश करके, देखो, य ये राजहनस है, राजहनसी ने है, ये कवा है, तो फिर क्रोध में वो आता है, आपने क्या कहा, अगर मेरा रंग काला है, तो भगवान राम और, तो फिर कवा ने क्या बोला, कि आपने क्या कहा, अगर मेरा रंग काला है, तो भगवान राम और, तो भगवान राम और अगर मेरा रंग काला है तो काला रंग तो भगवान राम का भी था और भगवान कुरुष्ण का भी था अरे मैं तो प्राता हकाल मतलब की सुबह सोते हुए लोगों को जगाता हूँ ऐसा कववा ने बोला फिर राजन्स बोला ये काम तो मुर्गा भी कर सकता है तो राजन्स ने क्या बोला कि ये काम तो तुम क्या ये तो काम तो मुर्गा भी कर सकता है फिर कववा बोला वापस शहरों में मुर्गा कहां? मैं तो सब जगा आसानी से मिल जाता हूँ तो कववा ने क्या बोला? शहरों में अभी मुर्गा कहां पे है? मैं तो सब जगा आसानी से मिल जाता हूँ फिर राजन सिनी ने बोला अरे बातुनी अपनी कडवी बोली से दुसरों को परेशान करने के सीवा तुम और कर ही कह सकते हो तो राजन सिनी ने कहा कि अरे बातुनी मतलब कि सेव बाते करने वाला अपनी कडवी बोली से तुम दुसरों को परेशान करने के अलावा तुम और कर ही कह सकते हो एसा राजन सिनी ने कववे को कहा फिर कववा बोला अरे अगनानी मैं जिस घर की दिवार पर बैठ कर बोलता हूँ तो लोग कहते हैं कि आज उनका कोई प्रियजन आने वाला है तो कववा ने क्या बोला कि अरे अगनानी अगनानी मतलब कि अरे मुर्क मैं जिस घर की दिवार पर बैठ कर बोलता हूँ तो लोग क्या केते है? आज उनका कोई प्रियजन आने वाला है मतलब कोई उसका प्रियजन मतलब कोई गेस्ट आने वाला है जो उसको पसंद हो मैं इतना सच्चा हूँ कि मा अपने बच्चे से कहती है कि जूट बोलोगे तो कववा काटेगा तो कववा ने क्या बोला कि मैं तो इतना सचा हूँ कि माँ अपने बच्चों से ऐसा कहती है कि तुम जूट बोलोगे तो कववा काटेगा ऐसा हमें भी कहते थी है ना अमारी ममी कि अगर तुम जूट बोलेगे तो कव्वा काट जाएगा इसलिए कव्वा ने क्या बोला? कि मैं तो बहुती सच्चा हूँ मा है वो अपने बच्चे को कहती है कि जूट बोलोगे तो कव्वा काटेगा फिर राजन भोला रुको रुको तुम्हारा तो पूरा शरिर सोने का बनाया दिया जाए और तुम्हारी चौच में मानिक जड़ दिये जाए तो भी तुम हमारी बराबरी नहीं कर सकते हो क्योंकि हम इतने ग्रानी है कि दूद और पानी को अलग कर सकते है तो राजनस ने क्या बोला कि रुको रुको तुमारा तब पूरा शरीर सोने का बनाया दिया जाए तो राजनस ने फिर कवे को क्या बोला कि अगर तुमारा पूरा शरीर है वो सोने का बनाया दिया जाए और तुम्हारी चौचे उसमें मानिक ज़र दिये जाए, मतलब कि तुम्हारी चौचे उसमें डाइमंड लगाए जाए, तो भी तुम हमारी बराबरी नई कर सकते हो, तो भी तुम हमारी बराबरी नई कर सकते हो, क्योंकि हम इतने गनानी हैं, गनानी मतलब कि बहुत होश्या है ऐसा राजंस ने बोला और हम लोग तो दूद और पानी को भी अलग कर सकते है ऐसा राजंस ने बोला फिर कवा बोला अपने सफेद रंग पर घमन मत करो तुमसे तो बगुला भला तो फिर कवा भी बोल रहा था कि अपने सफेद रंग पर तुम बहुत ही घमन मत करो अपन एसा घमन करना चाहिए नहीं इसलिए कोवे ने क्या बोला हंसको कि अपने सफेद रंग पर घमन मत करो तुमसे तो बगुला भला भी बोली रहा था कोवा तो फिर राजहंसी ने बोले हमारे सामने बगुलों की क्या भी साथ मतलब कि राजहंसी ने क्या बोला कि हमारे सामने बगुले की क्या भी साथ मिन्सकी, हमारे सामले बगुले की क्या है सियत, बगुला और राजहंस दोनों सफेद होते हैं, लेकिन दोनों में जमिन आसमान का अंतर है, तो फिर राजहंसी ने क्या बोला, बगुला और राजहंस हैं, वो दोनों सफेद होते हैं, लेकिन दोनों म ज्वमिन आस्मान का अंतर है, मतलब की फरक है उसमें दोनों में फिर बगुला आता है और वो बोलता है अपने पंखों को हिला कर बगुला क्या करता है? अपने पंखों को हिला कर बोलता है आप मेरी बुराई क्यों कर रही हो? तुम दोनों तो बड़े चालाख हो जब वर्षा का मौसम आता है तो तालाब छोड़कर मान सरोवर में रहने चले चाते हो मैं ही हूँ जो वर्षा का स्वागत करता हूँ और एक टांग पर पानी में खड़ा होकर ध्यान लगाता हूँ मुझे तो राश्ट्रिय पक्षी होना चाहिए नचाने क्यों भगवान ने उस साप खाने वाले मौर को राश्ट्रिय पक्षी बना दिया तो फिर बगुला ने क्या बोला कि आप मेरी बुराई क्यों कर रहे हो तुम दोनों तो बड़े चालाख हो जब वर्शा का मोसम आता है तो तुम दोनों तो ये तालाब छोड़कर मान सरोवर में रहने चले जाते हो मैं ही हूँ जो वर्शा का स्वागत करता हूँ और एक टांग पर पानी में खड़ा होकर ध्यान लगाता हूँ मुझे तो राश्ट्रिय पक्षी होना चाहिए क्या बोला बगुला ने कि मुझे तो राश्ट्रिय पक्षी होना चाहिए तो फिर मोर को बोला ना बगुला ने इसलिए मोर आया और वो प्रवेश करके उसकी एंट्री वही अपी मोर की तो फिर मोर बोला राश्रीय पक्षी मैं ही हूँ अरे बगुले तुम तो इतने तूर्त हो कि पानी में चुपचाप खड़े होकर छल से मचलियों को पकड़ कर खा जाते हो तो फिर मूर ने क्या बोला बगुले को कि तुम तो इतने तूरत हो कि पानी में तुम चुपचाप खड़े होकर छल से मतलब कि धोखे से तुम मचलिये को पकड़ कर खा जाते हो फिर कववा बोला अरे ओ मूर तुम नाचने के अलावा जानते ही क्या हो तो फिर कववे ने क्या बोला मूर को कि अरे मूर तुम तो नाचने के अलावा और क्या जानते हो फिर मूर बोला सुनो मेरा नाच और मेरी बोली बहुत सुन्दर है मेरे पंक भी सुन्दर है विधाता ने मेरे सीर पर मुकुट लगा कर मुझे पक्षीराज बनाया है तो मोर ने क्या बोला कि सुनो मेरा नाच और मेरी बोली दोनों बहुती सुन्दर है मेरे पंक भी सुन्दर है विधाता मतलब की भगवान ने मेरे सीर पर मुकुट लगा कर मुझे पक्षी राज बनाया है फिर राजनस बोला शान्त शान्त पक्षी राज तो मैं ही हूँ क्योंकि मैं ही गनानी हूँ तो फिर राजनस ने क्या बोला कि तुम शान्त हो जाँ पक्षी राज तो मैं ही हूँ क्योंकि मैं ही गनानी हूँ सबसे फिर बगुला बोला कि मैं ही शिरो मनी हूँ क्या बोला कि मैं ही शिरो मनी हूँ मतलब कि सबसे अलग हूँ तो बगुला ने क्या बोला कि मैं ही शिरो मनी हूँ मिन्स कि मैं ही मालिक हूँ फिर तभी प्रकुरुती माता प्रवेश करती है तो तभी प्रकूती माता है वो प्रवेश करती है अभी उसकी एंट्री होती है क्यों क्योंकि सब लोग जगड रहे थे हैं ना इसलिए देखो इधर है हंस और हंसीनी ये है प्रकूती माता ये कवा है ये बगुला है और ये मोर है तो फिर प्रकुरूती माता ने क्या बोला कि आपस में विवाद बंद करो मिन्स कि आपस में तुम विवाद मत करो मतलब कि आप लोग जो आपस में विवाद कर रहे हो वो मत करो विवाद मिन्स कि बहस कर रहे हो वो मत करो मैं प्रकुरूती ही तुम सब की माता हूँ तो फिर प्रकुरूती माता ने क्या बोला कि मैं प्रकुरूती ही तुम सब की माता हूँ तुम सब मुझे प्रिय हो तुम सभी मुझे को बहुती प्रिय हो मतलब कि मेरे सब से प्रिय हो तुम सब लोग समय के अनुसार सबका महत्व है तो प्रकृती माता ने क्या बोला कि अलग-अलग समय पर सबका अलग-अलग महत्व होता है तुम सबके द्वारा ही मेरी शोबा है मिल जुल कर रहो, सुरुष्टी को सुन्दर बनाओ तो प्रकृती माता ने क्या बोला कि तुम सब ही लोग मेरे प्रिय हो समय के अनुखसार सब का अलग-अलग महत्व होता है तुम सब के द्वारा ही मेरी शोबा है तुम सब मिल कुछ जूल कर रहो और शूष्टी को सुन्दर बना तो उसले समय के आज दिख मलती है कि सब का महत्व होता है परन्तु समय के साथ सब का अलग-अलग इंपोर्टन्स होता है इसलिए हम सब को मिल जूल कर रहना चाहिए तो स्टूडन्स यहाँ पे हमारा लेसन नमबर 15 फिनिश होता है थैंक्यू स्टूडन्स कर दो स्टूडन्स